श्रिलंगा के धाकर तेज गेंदबाज रहे लसित मलिंगा ने क्रिकेट से सन्यास तो ले लिया लेकिन उनकी इस्टाइल को लोग आज भी नहीं भूले हैं लगता है कभी भूलेंगे भी नहीं अलग इस्टाइल के साथ उनकी गेंदबाजी में वो धार भी होती थी कि बल्ल गेंदबाज को देखेंगे तो पहली नजर में लगेगा कि मलिंगा फिर से मैदान पर आ गए लेकिन हाली में एक बार फिर से इस रफ्तार के किंग ने मैदान पर अपना जादू दिखाया है अंडर 19 एशिय कप में शिलंका के नए मलिंगा मतिशा नए कुवेट के खिलाप मैच में अपनी गेंदबाजी से बल्ले बाजो का बुरा हाल कर दिया शार्जा के मैदान पर खेले गए इस मुकाबले में मतिशा ने गजब की गेंदबाजी की और महज 3 ओवर में 7 रन दे कर 2 विकेट जटके इस गेंदबाज की बदोलत कुवेट की टीम 17.3 ओवर में केवल 49 सन बना कर आउट हो गई ये मैच शिलंका ने बड़े अंतर से जीता लेकिन पूरे मैच की महफिल मतिशा पतिराना ने अपनी गेंदबाजी से लूट ली दसल पतिराना की गेंदबाजी अक्षन को देखकर हर किसी को लसित मलिंगा की याद आ गई पतिराना भी बिलकुल मलिंगा की तरह ही गेंदबाजी करते दिखे और साथ ही अपनी घातक यॉरकर से बल्लेबाजों का बुरा हाल किया उनके खिलाब बल्लेबाज क्रीज़ पर तो खड़े रहे लेकिन काफी सहमेवे नजर आए शोशल मीडिया पर अब पतिराना की उस घातक गेंदबाजी का वीडियो वारल हो रहा है इसमें पतिराना अपनी गेंदबाजी के दौरान घातक यॉरकर डालते हुए नजर आ रहे हैं पतिराना की गेंदबाजी को देखकर हर को ये सोच रहा है कि ये गेंदबाज जल्द ही सिरलंका की सीनियर टीम में नजर आएगा और मलिंगा की तराथ विशुघर के बल्लेबाजों को परिशान करने में सफल रहेगा ये पहली बार नहीं है जब मतिशा पतिराना सोचल मीड पर अपनी गेंदबाजी से च्छाए हैं बलकि इससे पहले भी साल 2020 के अंडर 19 वर्ड कप में पतिराना ने गजब की गेंदबाजी की जब भारत्य बल्लेबाज ये शवी जैसवाल को पतिराना ने 175 किलो मीटर की रफ्तार वाली गेंद फेकी हालंकि बाद में पता चला कि गेंद की स्पीड दर्ज करने वाली मशीन में कुछ गरबरी थी जिसके कारण मशीन ने शुरुवात में गेंद की रफ्तार 175 किलो मीटर प्रति घंटे बताई लेकिन बाद में वो गलत नज़र आई वैसे अगर किरकेट इथियास की सबसी तेज गेंद की बात करें तो वो विश्व रिकॉर्ड हो जाता जैसे आपका इस तेज गेंद बाज को लेकर क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं